नमस्कार, आज हम बात करेंगे कफ के कारण जो मानसिक रोग होते हैं, मतलब ऐसे लोग जो भयंकर आलसी होते हैं, मतलब पहले अच्छे थे बट अब कफ कुछ तो हुआ है और कुछ होने के कारण वो एकदम आलसी से हैं, डले पड़े से हैं, ना खाते हैं ना पीते हैं, कुछ तो हो गया उनके लाइफ में और उसके कारण उनको जो मानसिक रोग होते हैं कि पहले बहुत एक्टिव थे, अब भयंकर आलसी रहते हैं, डले रहते हैं, कोई एक्टिविटी नहीं करते, कोई मोटिवेशन नहीं है, नो मोटिवेशन या जीरो मोटिवेशन जिसको बोलते हैं, इस तरह की चीज़ें होने लग गई हैं। तो वो होती क्यों है और उसके लिए क्या-क्या लक्षण और चिकित्सा आयुर्वेद में बोली गई है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में और आज का टॉपिक है कफ के कारण जो मानसिक रोग होते हैं उसके बारे में। तो वात और पित्त के कारण मानसिक रोगों पे हमने ऑलरेडी बात कर ली है, आज कफ पे बात करेंगे जिसमें वाग्भट जी ने अपना जो अष्टांग हृदय नाम का ग्रंथ है उसके उत्तर स्थान के छठवें अध्याय के बारह और तेरह ऐसे दो जो श्लोक हैं उसमें सारी डिटेल्स उन्होंने बोली है। उन्होंने बोला जब भी कफ बढ़ जाएगा, अब कफ कब बढ़ जाएगा, कफ मतलब हम सर्दी खांसी की बात नहीं कर रहे, कफ मतलब हमारा शरीर या पूरा ब्रह्मांड पांच चीज़ों से बना है, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। तो उसमें से जल और पृथ्वी ये दो चीज़ के कॉम्बिनेशन को हम कफ बोलते हैं। तो आपके शरीर में जो भी लिक्विड है, जो भी सॉलिड है, उन सबको या वाटर अर्थ एलिमेंट जो भी डोमिनेंट चीज़ें हैं उसको हम कफ बोलेंगे, ठीक। तो ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा दही वही खाते हैं, दिन में सोते हैं, बहुत मीठा, बहुत नमक, बहुत खट्टा, खाने के बाद आइसक्रीम खाना, रात में सोने से पहले दूध पीने की जिनको आदत है, या खाने के बाद गुड़ मीठा ऐसे आइटम चाहिए, मतलब मीठा बन गया तो जैसे कि वो चींटियाँ होती है ना वैसे चिपक जाते हैं और दिन में सोते रहते हैं, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते, दिन भर एसी वेसी में बैठे रहते हैं या घर पे लेट के केवल मोबाइल पे स्क्रॉल ऐसे करते रहते हैं, या वो सब भी छोड़ के बस जिनको सोना होता है। इन सारे फैक्टरों से जो कफ दोष है वो बढ़ जाता है, बढ़ के मन पे जाता है और मन पे जाने के बाद फिर क्या-क्या लक्षण करेगा। तो वाग्भट जी ने बोला है कि ऐसे व्यक्ति को पहले खाने में इंटरेस्ट नहीं रहेगा। तो जब भी, भी मतलब चौबीस घंटे में दो बार खाना खाना नॉर्मल है, बट आपका कफ अगर बढ़ के मन के ऊपर उसका इम्पैक्ट होगा तो क्या होगा कि आपको चौबीस घंटे में एक बार भी खाना खाने का मन नहीं करेगा, खाना देखने का ही मन नहीं करेगा। और कई बार तो ऐसे होगा कि अगर ज़बरदस्ती खाना खिला दिया तो उल्टी हो जाएगी, कि पहले तो खाना देखना ही नहीं, हाँ, नहीं मतलब मेरे को डले रहन दो, सोने रहन दो, ऐसे बोलेंगे। और फिर किसी ने, माँ बाप ने या किसी ने जो घर वालों ने कि अरे खा ले, मेरे लिए खा ले, तेरे को कसम है, ऐसा है वैसा है करके खिला भी दिया, तो तुरंत उनको उल्टी वॉमिटिंग हो जाया करेगी। या कुछ ना होने पर भी सुबह सो के जब उठेंगे, थोड़ा सा भी कुछ पानी वानी पियेंगे तो पहले उल्टी होने की तकलीफ होगी। तो ये है कफ के कारण मन पे इम्पैक्ट होके होने वाला कफज उन्माद। फिर वो कहते हैं कि अगर ऐसा व्यक्ति खाएगा तो थोड़ा सा ही खाएगा और किसी से बात करना पसंद नहीं करेगा, एकदम अकेले रहना पसंद करेगा कि बस मुझे छोड़ दो, मेरे हाल पे जिंदा हूँ यार काफ़ी है, इस तरह की चीज़ें रहेगी कि एकदम रूम वूम में अपने को पैक करके किसी से कुछ नहीं बोलना है, कुछ नहीं करना है, इस तरह की एक्टिविटी करने लगेगा।
और एक चीज़ रहेगी, ऐसे लोगों को पॉर्न एडिक्शन बहुत ज़्यादा देखने मिलेगा कि उसको ऑल द टाइम है ना सेक्सुअल एक्टिविटी करने के भयंकर थॉट्स आते रहेंगे। अगर फीमेल कोई लड़की है तो मेल से, मतलब उसको पार्टनर चाहिए रहेगा कि वो सेक्सुअल एक्टिविटी करने के लिए, तो सब चीज़ें पैक वैक करके पॉर्न मूवी देखना या अश्लील जो कहानियाँ आती हैं उस तरह की सेक्स स्टोरीज स्टोरीज इन चीज़ों को पढ़ना, देखना, सुनना, इसी में वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व रहेगा। तो जब ऐसा है कि खाना नहीं है, उल्टी भी हो रही है, कोई एक्टिविटी नहीं करता है, एकांत अकेले में रहता है और ऑल द टाइम ब्रेन में केवल सेक्स चलते रहता है। सेक्सुअल थॉट आना यंग एज में नॉर्मल है, वो सबको उतने आएंगे, बट 24 घंटा दिमाग में बस वही चलते रहेगा, तो ये है कफज उन्माद के लक्षण। और वाग्भट जी ने कुछ लक्षण बोले हैं कि हमेशा नाक में, उनको ऐसे बोले कि नाक में ना हमेशा गंदगी इकट्ठा होती रहती है, या मुंह से हमेशा लार थोड़ा सा सोएंगे थोड़ा बहुत सलाइवा निकलता है, पर बार बार मुंह से लार चूना ऐसी तकलीफें होने लगेगी। उनको सफाई बिल्कुल पसंद नहीं रहेगी, बस एकदम मतलब दो दो चार चार छः छः दिन तक नहाएंगे नहीं, अकेले पैक होके रहेंगे। और एक खास लक्षण बोला है कि जब सुबह उठेंगे ना उनके चेहरे पे ऑल द टाइम सूजन रहेगी, ठीक। तो ऐसे लोग जो आलसी भी हैं, अकेले भी हैं, सेक्स के बारे में सोचते हैं, सफाई वफाई नहीं करते। और एक और विशेष लक्षण देखने मिलेगा कि जैसे ही वो रात का खाना खाएंगे, रात का खाने के बाद उनकी तकलीफ कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। दिन है, धूप है, हीट है, तो तकलीफ थोड़ी बैलेंस में, बट जैसे ही रात हुई और रात में वो खाना खाएंगे तो उनके ये और कि जैसे ही रात हुई बस बेख्याली में, तन्हाई में, मुझे तुम याद आते हो, इस टाइप की जो चीज़ें वीज़ें लेके बैठ जाएंगे, वो कफ के कारण होने वाले मानसिक रोग के लक्षण हैं। तो ये होता क्यों है? बहुत ज़्यादा मीठा वीठा खाना, इस तरह की चीज़ें देखने पे मिलती है। इसका इलाज क्या है? इसका इलाज आयुर्वेद में बोला गया है कि भाई जो भी रोग है, आदमी पहले नॉर्मल था, अचानक से ये सब करने लग गया है तो कफ बढ़ा है, तो कफ को कम करने वाली चीज़ें करो। क्या करो? पंचकर्म में जो वमन नाम का चिकित्सा है वो नज़दीकी पंचकर्म सेंटर या आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में जाके कराओ, क्योंकि कफ की इतनी मोटी मोटी लेयर है कि वो केवल दवा खाने से या केवल समझाने की समझाने से कि देखो ज़िंदगी में तो ऐसा होता ही है, हर एक का दिल टूटता है, तुम्हारा ये हुआ है, या ऐसे क्यों कर रहे हो, तुम तो होनहार बच्चे हो, कुछ नहीं होने वाला। कफ की इतनी मोटी लेयर्स है, पहले उस आवरण को हटाओ। आवरण हटने के बाद मतलब किसी को समझाने के लिए उसकी समझने की कंडीशन तो होनी चाहिए, वरना हम सोचते बस केवल बोल देंगे या थोड़ा उसको बोल देंगे देख तेरे साथ पढ़ने वाला आज कहाँ पहुँच गया और तू यहीं भिखारी टाइप डला हुआ है, तो वो वो और डिप्रेस हो जाएगा, बोलेगा ठीक है मैं डला हूँ, मैं और डला रहूँगा, ठीक। तो वमन चिकित्सा बोलते हैं। फिर इसमें बहुत अच्छी जो भी दवाइयाँ ड्राई हैं नेचर में और गर्म है वो बहुत अच्छा काम करेगी। सबसे ईजीएस्ट और आसानी से मिलने वाली जो दवा है वो हरीतकी। हरीतकी के बारे में जब आप श्लोका पढ़ेंगे, उसके वीडियोस मैंने हरड़ हरडे इस पर वीडियो डाला ही है, उसके फायदे बताते हुए चरक संहिता में वो बोलते हैं कि मेद्य ब्रेन पे काम करने का ये बहुत अच्छा काम करती है। बहुत सारे लोगों को क्या लगता है, अच्छा हरड़ मतलब पेट साफ करने की बात कर रहे हो, यहाँ तो दिमाग की तकलीफ है। हरड़ केवल पेट साफ की दवा नहीं है, हरड़ बहुत सारे सिस्टम को ठीक करती है और ब्रेन पे इतना अच्छा काम करती है कि जो कफ के कारण बीमारियां हैं कि हम सोच भी नहीं सकते। तो हरड़ एक बहुत अच्छा काम करेगी। खाना खाने के बाद आधा चम्मच हरड़ पाउडर, क्योंकि वो गर्म और ड्राई है, जो भी ऑब्स्ट्रक्शन है, ब्लॉकेज है, जिसके कारण आदमी बहुत आलसी हो गया है, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल थॉट आने लग गए हैं, बहुत ज़्यादा सलाइवा होता है, उल्टी होता है, उन सबको क्लियर करने में मदद करेगा। तो आधा चम्मच हरड़ पाउडर सुबह शाम खाना, बड़ी हरड़ छोटी हरड़ जो मिले चलेगी, बड़ी वाली हरड़ ज़्यादा अच्छी, वो बहुत अच्छे फ़ायदेमंद रहेगी, कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में मिल जाएगा। ऐसे में गौमूत्र एक बहुत अच्छा काम करेगा। गौमूत्र की प्रॉपर्टीज़ क्या है? कई सारे लोगों को लगता है कि आयुर्वेद की हर दवा में गौमूत्र है, वो इनका एक अलग ही चालू रहता है मार्केट में। ऐसा नहीं है, आयुर्वेद में दोषों के हिसाब से औषधियाँ होती है। कुछ दवाइयाँ जिस पे हमें कफ पे, ब्लॉकेज पे काम करना होता है, उसमें गौमूत्र होता है। ठीक, जैसे कई सारे लोगों को लगता है कि यूनानी में सब में नॉनवेज ही है, ऐसा नहीं होता, कंडीशन के हिसाब से दवाइयाँ और चीज़ें अलग होती हैं। तो गौमूत्र का नेचर क्या है? वो उष्ण है, गर्म है और तीक्ष्ण है, भेदन करने वाला, फोड़ने वाला और चीज़ों को निकालने वाला, क्लियर करना एक उसका मेन चीज़ है। ब्रेन पे बहुत अच्छा काम करने वाला उसका गौमूत्र की प्रॉपर्टी है। तो जो देसी गाय का गौमूत्र होता है, वो गौमूत्र अगर 20 से 30 एम एल दिया जाता है, या गौमूत्र हरड़ करके एक मेडिसिन मिलती है, वो कि हरड़ को गौमूत्र में डाल के उसकी भावना दे दे के बनाते हैं, वो लेना बहुत अच्छे से इस तरह के ब्रेन का जो आवरण है उसको क्लियर करने में मदद करेगा। गौमूत्र हरितकी ले सकते हैं। ठीक, इसके बाद ऐसे लोगों के लिए ज्योतिषमती नाम की एक औषधि होती है जो कि बहुत ज़्यादा गर्म होती है नेचर में और ब्रेन पे, मज्जा पे बहुत अच्छा उसका एक्शन है। दिमाग के सारे सिस्टम पे कफ के ब्लॉकेज को क्लियर करना है, आलस को हटाना है, निगेटिविटी को क्लियर करना है, इसमें ज्योतिषमती बहुत अच्छा काम करेगी। तो दो दो ड्रॉप ज्योतिषमती का अगर थोड़े से दूध के साथ लेते हैं, बकरी का दूध रहता और बेस्ट, या थोड़ा गाय के दूध के साथ ही लेते हैं तो बहुत अच्छा। एक से दो ड्रॉप, उसकी मात्रा बहुत ही लिमिटेड रखना क्योंकि बहुत गर्म होती है, कई बार अल्सर्स, छाले या गर्मी होने के चांसेस होती है, या बेटर आपके जो डॉक्टर होंगे उनके अंडर में लेंगे तो ज़्यादा अच्छा। ये बहुत अच्छा काम करेगी। और षड बिंदु जैसे जो तेल है वो दो दो बूंद नाक में डालते हैं तो वो बहुत अच्छे से काम करते हैं मन को क्लियर करने पे। एक वचा नाम का पाउडर होता है, वचा पाउडर आराम से कोई भी आयुर्वेदिक शॉप पे मिल जाता है, तो एक से दो चुटकी वचा पाउडर हनी में मिलाकर अगर लेते हैं तो ब्रेन को, जो ब्रेन बहुत डल हो गया है, पूरा डाउन हो गया है, ऐसे बड़े लोग ही नहीं बच्चों की भी बात करें जो बहुत ही ज़्यादा डल है, आलसी है, कुछ नहीं करते, मुंह से लार निकलती रहती है, एकांत में है, या पाँच साल का बच्चा है बट ऑल द टाइम चड्डी में हाथ डाल के कुछ ना कुछ एक्टिविटी, मतलब सेक्सुअली वो चीज़ें दिखाने लग गया है जो कि उसकी एज नहीं है। ठीक, तो वचा जैसे जो पाउडर है एक से दो चुटकी हनी में मिलाकर लेने के लिए यूज़ कर सकते हैं।
ऐसे लोगों को खाने में जो तीखे आइटम है वो बहुत अच्छे मदद करेंगे, जैसे कि त्रिकटु जैसे जो आइटम है वो आप खाने में उनको मिलाकर दे सकते हैं। कड़वी आइटम जरूर इंट्रोड्यूस कीजिए खाने में, करेले की सब्जी, परवल की, मतलब वो पहली बात तो खाते नहीं, पर जब भी, भी खाएंगे तो भाई करेले की सब्जी दे दो, बाजरे का रोटली, रोटी या फिर रोटला जिसको हम गुजरात में बोलते हैं, वैसे आइटम दे दो, ठीक, जो कि गर्म होते हैं। मिलेट्स इसमें बहुत अच्छा काम करेंगे क्योंकि most of the millets dry, रूखे होते हैं नेचर में, इस तरह के आइटम देते हैं। ऐसे लोगों को व्यायाम करवाना बहुत अच्छा होगा। जो भी हम सुनते हैं ना, are you depressed, are you alone, zero motivation, तो आयुर्वेदा तो देना ही है। तक्रधारा जैसी चीज़ें जो आयुर्वेद में बहुत अच्छा काम करेगी, क्लीनिंग करना ही है। ऐसे लोगों को अगर वर्कआउट में लगाते हैं तो एक्सरसाइज से क्या होगा, ऐसे लोगों के जो कफ का आवरण है वो क्लियर होगा, और एक्सरसाइज करने से उनका जो भी कफ के कारण ये जो डाउननेस है बॉडी का वो नॉर्मल हो जाएगा। यही बात के कारण मानसिक रोग होगा, वो एक्सरसाइज करने जाएगा उसकी और वाट लग जाएगी। पर कफ के कारण है तो किसी भी तरह की एक्टिविटी, वॉकिंग करवाना, कि थोड़ा स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करवाना या कुछ भी एक्टिविटी में आप उनको लगाएंगे तो ज़्यादा फास्ट उनका कफ क्लियर होगा। जितना कफ क्लियर होगा उतनी जल्दी वो ठीक होने में आपको देखने मिलेंगे। नाक में ऐसे में सरसों का तेल, क्योंकि उष्ण तीक्ष्ण होता है, दो दो ड्रॉप डालते हैं, उससे भी बहुत फ़ायदा होगा। पूरी बॉडी पे सरसों का तेल लगाना या सरसों के तेल से पैर के तलवे पे मालिश करना, ये तरीके भी इस तरह के कफज रोग में बहुत अच्छे काम करते हैं। बाकी दवाइयाँ बहुत सारी हैं, उनमें से कोई भी दवा जैसे सारस्वतारिष्ट, मानस मित्र वटकम, ब्राह्मी गोल्ड, ऐसे कई सारी दवाइयाँ हैं जो कि आप नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर से पूछ के कितनी क्वांटिटी में कितने दिन लेना है वो आप ले सकते हो। वंग भस्म भस्म जैसी चीज़ें भी बहुत अच्छा काम करती हैं, ठीक। तो ये तो था मानसिक रोग जो कि कफ के कारण होते हैं उसके बारे में। और ऐसे कौन से टॉपिक पर आप वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।